नमस्कार किसान भाई यो डी गार्डन में आप सभी किसान वेगा एक बार फिर से स्वागत है और आप बने वे डी वी दामा के साथ लेकिन सबसे पहले बात करेंगे हैं अब अपने ग्याओं की फसल की बुआई की क्योंकि यहाँ पर ग्याओं बुआई का सब किसान बाईयों का अलग अलग तरीका है बहुत से किसान बाई ग्याओं की बुआई करते समय सभी उर्वर्क पहले ही डाल देते हैं यानि के डिएपी, पोटास और सलफर और बहुत से किसानवाई देखे बुआई करते समय सिंगर सुपरफासपेट का उपयोग करते हैं और उसके साथ में कुछ पोटास भी डाल देते हैं और सलफर भी डाल देते हैं और बहुत से किसान भाई एनपी के काउप योग करते हैं तो सब किसान भाईयों का अलग अलग तरीका ग्याओं की बुआई का होता है लेकिन बहुत से किसान भाईय ऐसे भी हैं जो ग्याओं की बुआई करते समय केवल और केवल डीएपी का परियोग करते हैं यानि के डीएपी के साथ में वे अन्या कुछ नहीं मिलाते ना ही तो पोटास मिलाते ना ही सलफट डालते केवल डीएपी डाल करके अपने ग्याओं की फसल की बुआई कर देते हैं तो किसान भाईयों इन सब चीजों का सीधा सम्मद होता है हमारे ग्याओं की पहली सीचाई से एक वे किसान भाईयों गए जिन्होंने सभी उरवर्ख डाल करके पहले अपने ग्याओं की बुआई कर दी है एक वे किसान भाईयों गए जिन्होंने केवल डिये पी डाल करके अपने ग्यों की फसल की बवाई कर दी है तो सबसे पहले बात करते हैं उन किसान भाईयों की जिन किसान भाईयों ने केवल और केवल अपनी ग्यों की फसल में डिये पी डाल करके बवाई किये हैं 40-50 kg और इसके साथ में मिला लेना है पोटास 25 kg और अगर सलफर भी देना चाते हैं तो सलफर डाल सकते हैं 5 kg परतिये कड़ के इसाब से इन सभी उर्वरकों को मिला करके आप अपने ग्याओं की फसल में पहली सिचाई पर दे सकते हैं इससे आपके ग्याओं की फसल काफी केवल पहली सिचाई पर 40-50 kg यूर्या खाद ले करके उसको अपनी फसल में डाल सकते हैं जिससे उनके पोदे भी काफी अच्छे से ग्रोथ करने लगें क्योंकि उन्होंने बुआई करते समय जो और वर्वरक डाले थे पहली सिचाई के साथी पोदों की जड़ों को मिलने लगते हैं जिससे उनके पोदे काफी अच्छे से ग्रोथ करने लगते हैं और जो किसान भाई अभी हाल फिलाल में सब कुछ डालने वाले हैं तो उनकी पोदों की जड़ों को भी ये सब कुछ मिलने वाला है जिससे उनकी फसल भी काफी अच्छे से ग्रोथ करने लगेगी तो किसान भाई यो इस तरीके से आप इन उर्वर को कपरियो करके अपनी ग्यों की फसल से अच्छी पैदावार ले सकते हैं तो किसान भाई यो ये थी आज की जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और जो किसान भाई मेरे चैनल पर ने है चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आने वाली वीडियो उन तक सबसे पहले पहुंच सके और इस वीडियो को देखने के बाद में आपके मन में कोई सवाल आता है या सुजाव आता है तो आप नीचे कमेंट वोक्स में लिख सकते हैं खेती सम्मंदित एक नई जानकारी के साथ जल्दी फिर मिलते हैं